सद्र्षम्चेष्टते स्वस्याह प्रक्रतेर ज्ञान वानपी प्रक्रतिम्यांती भूतानी निग्रह किमकरिश्यती सद्र्षम्चेष्टते स्वस्याह प्रक्रतेर ज्ञान वानपी प्रक्रतिम्यांती भूतानी निग्रह किमकरिश्यती ज्ञानी पुरुष भी अपनी प्रक्रती के अनुसार कारे करता हैं क्योंकि सभी प्राणी तीनों गुणों से प्राप्र अपनी प्रकृति का ही अनुसरन करते हैं, भला दमन से क्या हो सकता है? तो भगवान यहां बताते हैं कि अगर आप किसी वेक्ति को देखते हैं कि वो बहुत ग्यानी है, उसे ग्यान प्राप्त है, तो भी ये समझ कि उसने अपनी प्रकृति के अनुसरन ही कारे किया है, हो सकता है कि वो सतोगुण में बहुत आगे निकल गया, उसने सतोगुण को बहुत हद तक अपना लिया, और उसके अनुसरन उसे ग्यान प्राप्त हुआ, यूँ भी कहा गया है कि जो भगवान की भक्ति करता है, उस उसे अपने आप ग्यान प्राप्त हो जाता है उसे अपने आप विरक्ति प्राप्त हो जाती है तो भगवान यहां कहते हैं कि ग्यानी पुरुष भी अपनी प्रकृति के अनुसार ही कारे करता है क्योंकि सभी प्राणी तीनों गुणों से प्राप्त अपनी प्रकृति का ही अन्जाम देते हैं क्योंकि दमन से कुछ नहीं हो सकता बगवान कहते हैं कि सांसारिक धरातल पर अगर आप देखें और कोई सोचे कि चलिए मैं सर्धानतिक ज्यान से आत्मा को शरीर से अलग करनूंगा और माया के बंधन से निकल जाऊंगा तो वो बिलकुल भी संभव नही और ऐसे बहुत सारे अध्यात्मवादी हैं जो अपने आपको इस विज्ञान में बढ़ा चड़ा मानते हैं लेकिन वो अंदर ही अंदर प्रकृति के गुणों के अधिन रहते हैं और ये बात उन्हीं पता भी नहीं चल पाती कि प्रकृति को जीत पाना बहुत कठिन है क् कि भौतिक प्रकृति का जो संग है वो हमने अनंत अनंत जन्मों से किया हुआ है और इस भौतिक प्रकृति के चंगों से एका एक आप निकल नहीं सकते हैं लेकिन हाँ यदि आप भगवान श्री कृष्ण की भक्ति करने लगते हैं तो आप धीरे धीरे भौतिक बंधन से भौतिक बंधन आप से अलग होने लगता है आप कृष्ण भावना भावित होने होते हैं आप भगवान की भक्ति में जैसे जैसे स्थिर होते जाएंगे वैसे वैसे आप सांसारी कारियों से विरक्त होते चले जाएंगे तो भगवान यहां कहते हैं कि दमन अच्छी बात क्योंकि दमन से आप अपनी प्रकृति का दमन नहीं कर पाएंगे क्योंकि विवश होकर आपको इन तीनों गुणों से प्राप अपनी प्रकृति का अनुसरन करना ही पड़ेगा मात्र कृष्ण भक्ति ही आपको शुद्ध सत्व में स्थापित कर सकती है जो निर्गु नवस झाल